आज हम सैमसंग FRP पर बात करेंगे जो काफी मोडलों पर काम करेगा चलिए देखने इसमें FRP है या नहीं स्काइब लस्काइब लस् यह वाइफाई कनेक्ट हो गया है इसने गूगल वेरिपिकेशन मंग आए है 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 यह नच्छ नहीं हो रहा है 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 हैं इसमें को है तब हमें करना क्या है सिबसे बहले अपिस बैक जाना है वो तो मेथड आप लोगों को पता ही है कि करना कैसा है इसमें भी कुछ चैंजिंग हो गया आप यह होम की तीन बार दबाना हमें टैक बैल वाला उप सुना रहे आए कि यह रहे हम यह से बंद कर देंगे कि जी टच्च कि अभी आ ऐपने कि अग्षिण फिडबेक में जाएंगे यह तिन नमबर ऑप्सिन करते हैं यह यूटूब आ गया है इस पे क्लिक करते हैं यूटूब ओपन हो गया है कि वह में जाना है बुक मारग में और इस्ट्रीम है डाउन्डोड इस्ट्रीम क्राइब आइज अधिर्म जाना है यह हमारे अश्ट्रीक पड़ा है इसमें दो मैं एप्स इंस्टोल करने हैं एप्स फाइल है जो मैं आपको लिंक साथ में दे दूंगा आप डाउन्लोड कर लेना कि मैंने डाउन्लोड करके SD कार्ड में डाला हुआ है हमें एपेक्स लॉंचर इस्टोल करना है ओपन कर जाना है एपन के एमारा फोन हो गया है ए अपन अब चल्लों हो गया है कि अधार सेटिंग में जाना है क्या है क्या है पॉच्ट हमें इसमें जाना है रोग एंड सीकुरिटी में इसमें यह उप्ष्ण आएगा वन कमें इगा इवाइज एज मिनिस्टर से मैं ये अंटिक करना है इस डी एक्वेट हो गया हमारा फॉन इवाइज इवाइज एप्लिकेशन में जाना है और यहां पर क्लिक करना है और सो सिस्टम एप पर क्लिक करना है हमें सिद्धा गूगल पर जाना है जी यह आगया गूगल एकॉंट मनेजर इस पर क्लिक करना है और से यहां से डीसेबल करना है और से बैक आना है और गूगल प्ले सर्विस जो है इस इसे डीसेबल करना है और हमें बैक आ जाना है वापीस पर हमें माई फाइल में जाना है एक एप्लिकेशन है नीचे लिंक दे दूंगा में दूंगा में इस्टॉल करना है तो नीचल रसे इसका ग्लास की प्लेश्मेंट क्या हुआ में दूंग कर देना है दे करना है वापीस सेटिंग में जाना है और यहां पर आगया है लौड एंड अकाउंट इसमें क्लिक करना है यहां गया अकाउंट यहां में एकाउंट डालना है तिसारे में गूगल का एकाउंट लेना है में कि यू प्या है १्या हे यहां इसमें अवरेख चूज्या है इसने पास्वर मंगा है हमारे अक्षाश रचाश में, वह हमें करना क्या है है ? वापस श्याटिंग में जाना है जो हमने काम किया था वह हमने वापस करना है वापस डिवायजर में जाना है डिवाइस मेनेजर इस वर इकल तक आगे आपको ब्लोक एंड सेक्यूरिटी में जाना है ऑफ्थर सेक्यूरिटी सेटिंग मे जाना है प्लाम्ण पर डिवाइस हेर अगय कि अध्यूर्ट के आप शेक्टिविट करना जिसको अमने यह प्लाय पर यहां पर जाना है में जाना है अब यहां पर क्लिक करना है जो हमने डिसेबल शीए थे इस पर क्लिक करें हमारा डिसेबल एप सो कर गये हैं अब कर देते हैं इसे भी एनिबल कर देते हैं और पर आजाते हैं कि पॉन को सिधा सिर्फ टी स्टार्ट करेंगे हैं कि यह मारा मोबाइल ओन हो गया है पीस नेक्स्ट करते हैं पॉलिटिक करते हैं नेटवर्क चेक कर रहा है जोस्तों हमारा एड एकाउंट इसने बता दिया है रेडी नेक्स्ट करते हैं क्यों शेशन विदियुत थे और यह यह िणार चनल जरूर्ट सब्सक्रिप्र लें मागे आपको इससे भी एच्छी एच्छी वीडियो देंगी सॉलुशन भी देंगी और हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जुरूर बताएं लाइक करें अच्छा लगे तो अच्छा नहीं लगे तो मत करें यह आप मारा आ चुका है दो के फिर दो मत करेंगे में अच्छा अच्छा यह काया वेच्छा का अबड़ लाऊ अँनिस करना क्या है अधकर सब्सक्राइब आद आधकर ने लिए आधकर वे इतकर वापिस अंदर शेख फॉर्मेट कर देना है दो आधि प्रत तरीक ड़ीक है अधिवार नवार इसके लिए माइब आधकर जाना है अम बोटे को अपयो मोडल नंबर पे क्लिक करना है आपकर यह ओ पे बिल्डप पे अपकर देना है अब यह ज़ी कहने है अपया इन अपक्लिक राट ना पिला तर रखरों और एक सुपर साव हैं को में डेवलेप्पर्मेंट ऑप्शन ओन कर लेना है इसे हमारा इड़ी इनेबल हो जाएगा ताकि वो एफार्ट पी बबारा मंगे इने लगाना में लो कर देते हैं इस भी डेविंग भी ओन कर देते हैं इस बाद में फिर जनरल में जाना है बैक अपने रिस्टोर बैक अपन करना है फिर आटोमेटिक रिस्टोर ओफ करना है और सेगी ओफ करना है कर देना है अब हमारा फार्पी रिमूब हो चुका है और अब इसके अंदर हमारा एकाउंट है कर सकते हो और इसको वापिस हार्ड रिसेट कर दोगे तो इसमें जीमेल वह वापिस वेरिफाइब नहीं मांगेगा क्योंकि हमने डेवलेट पर अप्शन ओन करके एडिवी इनेबल कर दिया है तो इसमें अकाउंट नहीं मांगेगा चाहें तो हम अपना एकाउंट भी यह एक क्लाउड एकाउंट दिया हुआ है एकाउंट गूगल्स तर्यासिम अपना अकाउंट रिमूट भी कर सकते हैं अधे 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 रिमूट हो गया कि अन्यवाद